नमस्का इशन इस इंडिया में आपका स्वागत हैं में प्रिया आपके साथ एक्ट्रेस सबा आजाद इन दिनों मीनी वेब सीरीज के प्रोमोशन में बीजी है इस जोरान उन्होंने एक इंटर्व्यू में अपनी परसनल लाइफ के बारे में बात की है सबा ने कहा है कि अपनी परसनल लाइफ के चलते सोशल मीडिया पर काफी नफरत का सामना करना पड़ा है दरसल सबा का नाम पिछले कुछ समय से उनके काम से ज़्यादा रितिक रोशन को डेट करने के चलते सुर्ख्यों में रहा है रितिक को डेट करने के बाद मिले मीडिया अटेंशन पर सभा बोली मैं बहुत कम बाहर निकलना पसंद करती हूँ और मुझे घर में वक्त बिताना पसंद है इसलिए शुरुआत में जब पेपराजी से पाला पड़ा तो ये काफी डरावना था मैं जूट नहीं बोलूँगी मुझे इस तरह के एक्सपोजर की आदत कभी नहीं थी सभा को इस बात का भी अफसोस है कि उनकी परसनल लाइफ उनके नाम को ओवरशेडो कर रही है सभा ने रितिक के साथ रिलेशन्शिप ओफिशिल करने के बाद मिले हेट कमेंट्स पर भी बात की उन्होंने कहा मैं कोई पत्थर की नहीं बनी हूँ मुझे भी फर्क पड़ता है और बहुती बुरा फील होता है कई बात जब मैं सोकर उठती हूँ तो लगता है कि मैंने किसी के साथ क्या कर दिया मैं अपनी लाइफ जी रही हूँ अब अपनी लाइफ इंजॉय कीजिए आप मेरे खून के प्यासे क्यों हों लेकिन फिर मुझे लगता है कि लोग क्या सोचते हैं मैं उस पर काबू नहीं कर सकती ये सोचकरी मैं खुद को शांत कर लेती हूँ लोग मुझे मेरी परसनल लाइफ के लिए जच करते हैं लेकिन मैं इसे बदल नहीं सकती इसी के साथ बने रही है एशाली जिन्दा के साथ खाली बात